से ना रुके हम, मर्जी से चले हम, बादल सा गरजे हम, सावन सा बरसे हम, सूरज सा चमके हम, स्कूल चले हम, स्कूल चले हम।
गुड मॉर्निंग क्लास फिफ्थ के बच्चों। तो बच्चों, हम पढ़ रहे हैं दया की देवी मदर टेरेसा पाठ। तो जहाँ तक हमने कल पढ़ा था वहाँ से आगे आज हम पढ़ेंगे। तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। मदर टेरेसा को सभी बड़े पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। भारत सरकार ने उन्हें देश के सर्वोच्च सम्मान, तो सर्वोच्च क्या होता है कि सबसे बड़ा, सबसे ऊंचा सम्मान भारत रत्न से अलंकृत किया। तो इसका अर्थ ये हुआ कि मदर टेरेसा को बहुत बड़े बड़े पुरस्कार मिले थे। भारत सरकार की तरफ से उनको भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार होता है जो भारत रत्न, वो भी मिला था। इसके अतिरिक्त, अतिरिक्त का अर्थ होता है अलावा, तो इसके अलावा उन्हें और कौन कौन से पुरस्कार मिले थे? पद्मश्री पुरस्कार भी मिला था, शांति परितोषक, शांति परितोषक भी मिला था, और रेमन अवार्ड, रेमन अवार्ड भी उनको मिला था। कैनेडी अवार्ड से सम्मानित किया गया था और कैनेडी अवार्ड से भी उनको सम्मानित किया गया था। उन्हें विश्व, तो विश्व का अर्थ क्या होता है? दुनिया। उन्हें विश्व का सर्वाधिक, तो सर्वाधिक का अर्थ होता है कि सबसे ज़्यादा प्रतिष्ठित, तो प्रतिष्ठित का अर्थ होता है कि सम्मानित पुरस्कार मैगसेसे अवार्ड भी मिला। तो मतलब ये हुआ कि जो दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है वो कौन सा है? मैगसेसे अवार्ड। तो वो उससे भी मदर टेरेसा को सम्मानित किया गया था। हम सभी भारतवासी उन पर गर्व करते हैं। उनके कारण माँ भारती का मस्तिष्क गर्वान्वित हुआ। तो हम सभी भारतीय जो हैं वो मदर टेरेसा पर फख्र करते हैं और उनकी वजह से ही हमारी भारत माता का सर ऊंचा हुआ है। ओस्लो में नोबेल पुरस्कार ग्रहण करते समय अभिव्यक्त ये उद्गार उनके निर्मल एवं सरल हृदय के प्रतिबिंब हैं। तो उद्गार का अर्थ क्या होता है कि भावपूर्ण बातें उनके निर्मल एवं सरल हृदय के प्रतिबिंब, तो प्रतिबिंब का अर्थ क्या होता है? परछाई। जब मदर टेरेसा ओस्लो में नोबेल पुरस्कार ग्रहण कर रही थी तो उस समय उन्होंने कुछ भावपूर्ण और निर्मल हृदय से कुछ बातें कही थी, वो यहाँ नीचे लिखी हुई हैं। तो मदर टेरेसा ने ये कहा था, हे प्रभु मुझे अपनी शांति का प्रवाह बना दो। तो उन्होंने कहा था कि हे प्रभु, हे भगवान, मुझे अपनी शांति की धारा बना दो। प्रवाह का अर्थ क्या होता है? धारा। जहाँ घृणा है, तो घृणा का अर्थ क्या होता है कि नफरत है, वहाँ मैं प्यार ला सकूँ। तो मदर टेरेसा बोल रही है कि हे प्रभु मुझे शांति का प्रवाह बना दो, जहाँ पे नफरत है वहाँ मैं प्यार फैला सकूँ।
जहाँ संघर्ष है वहाँ मैं सामंजस्य ला सकूँ। तो संघर्ष का अर्थ क्या होता है? स्ट्रगल, परिश्रम। तो वो मदर टेरेसा बोल रही है कि जहाँ पे संघर्ष है वहाँ मैं सामंजस्य, तो सामंजस्य का अर्थ क्या होता है कि तालमेल, कि वहाँ मैं तालमेल ला सकूँ। जहाँ पाखंड है, तो पाखंड का अर्थ क्या होता है कि ढोंग। जहाँ पाखंड है वहाँ मैं सत्य फैला सकूँ, कि जहाँ पर पाखंड फैला हुआ है वहाँ मैं सत्य, तो सत्य क्या अर्थ क्या होता है कि सच्चाई, वहाँ पे मैं सच्चाई को फैला सकूँ। जहाँ निराशा है वहाँ मैं आशा दीप जला सकूँ, कि जहाँ पे निराशा है वहाँ पे मैं आशा, तो आशा का अर्थ क्या होता है कि उम्मीद, उम्मीद की दीप, मतलब उम्मीद की रोशनी जगा सकूँ। तो बच्चों मदर टेरेसा पाठ हमारा जो अब पूरा हो गया है। अब देखो इस पाठ के नीचे कठिन शब्दों के अर्थ भी दिए हुए हैं कुछ, तो ये भी पढ़ लेते हैं। तो देखो पहला वाला शब्द है दरिद्र, तो दरिद्र का अर्थ क्या होता है? गरीबी। और यहाँ से नीचे देखो व्यापक, तो व्यापक का अर्थ क्या होता है? फैला हुआ। अकिंचन, तो अकिंचन का अर्थ क्या होता है? गरीब। और प्रतिष्ठित, प्रतिष्ठित का अर्थ क्या होता है? सम्मानित। और उद्गार, तो उद्गार का अर्थ क्या होता है? भावपूर्ण बातें। तो बच्चों जो पाठ हमने पढ़ा वो वो आपने पढ़ना है और ये जो कठिन शब्द हैं ये आपने होमवर्क करना है।